हेलो दोस्तों, आज हम लोग spherical roller bearing के बारे में जानकारी लेंगे और उसका कौन सा पार्ट क्या क्या नाम है और उसका डिटेल समझेंगे कि बड़े बड़े इक्विपमेंट में और कन्वेयर बेल्ट में spherical roller bearing का इस्तेमाल क्यों किया जाता है और उसका वांटेड और डिसवांटेड क्या क्या है, ये सब सारी चीज़ें हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग के सामने ये डायग्राम है spherical roller bearing का, जिसमें टॉप में लिखा हुआ है इनर रेसवे। ऊपर में जो दिखाई दे रहा है वो इनर रेसवे है और उसका दूसरा सेकेंड में बोर लिखा हुआ है जो उसका आईडी है, bearing का आईडी है। और थर्ड नंबर में लिखा हुआ है bearing का केज, जिसमें उसमें roller लगा हुआ है। और फोर्थ में है आपका रोलर्स जो केज पकड़ के रखा है। Spherical bearing कंस्ट्रक्शन में क्या क्यों इस्तेमाल किया जाता है? Spherical roller bearing involve an inner ring with two racers raceway repairing at the position to bearing axis and external ring with a common spherical raceway. Spherical roller cage and in certain design also in guide ring या सेंटर रिंग। मतलब spherical roller bearing का इनर में जो दो वे होता है और, और दोनों वे में आपका बॉल लगा रहता है और पोजीशन को एक्सिस का इंटरनल में रिंग जो रहता है उसको लॉक करके पकड़ के कॉमन रहता है और दोनों देखिए दोनों रिंग रहता है और उसको पकड़ के रखता है और जो जब चलता है तो एक ही दिशा में रो, रोलिंग करता है। और उसका केज और जिसका डिज़ाइन है इंटरनल वो आपका आउटर जो गार्डिंग करता है, केज को गार्डिंग करता है और उसी में रोटेट करता है और घूमता है। स्पेस spherical roller bearing का काम है एकोमोडेट मिस अलाइनमेंट, मतलब ये आपका मिस अलाइनमेंट रहेगा फिर भी आपका चलेगा। और हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी, इसका जो कैरिंग कैपेसिटी है हाई लोड भी रहेगा तो भी चलता है, हाई लोड में ये ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तीसरा है लुब्रिकेशन फ्यूचर्स, इसमें लुब्रिकेशन किया जाता है तो अंदर में जो बॉल के अंदर में लुब्रिकेशन रहता है और उसी में रिसाइकलिंग होते रहता है और जल्दी डैमेज नहीं होता है। Low friction and low service life, इसका जो फ्रिक्शन है बहुत ही कम होता है और लंबा लंबा लाइफ रहता है इसका, लंबा चलता है। अभी आप, मैं अगर ये bearing आपको थोड़ा सा भी मिस अलाइन रहेगा तो ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाता है। देखिए आपको ये आपका उसका bearing देखिए बाहर निकल गया, ऐसा इनर वाला रहता है डिजाइन, वो कॉपर का केज रहता है और उसका अंदर में ये उसका roller फिटिंग रहता है। और देखिए कैसे ये सेल्फ अलाइन रहता है और उसका घूमता है। दो केज है, दो केज में दोनों केज आपस में सटे रहते हैं और दोनों वन बाय वन करके भी घूमते हैं और आपका ये मिस अलाइन रहता है, थोड़ा मिस अलाइन भी रहता है तो चलता है और आपका फ्रिक्शन बहुत ही कम रहता है और ये हेवी लोड में चलता है। और इसका मेन कारण है बड़े बड़े सिस्टम में इसीलिए दिया जाता है क्योंकि इसका फ्रिक्शन बहुत कम होता है, हेवी लोड में रहता है और ये बहुत ज़्यादा ही मतलब साउंड कम होता है, इसका नॉइज़ ही बहुत ही कम रहता है। ऐसे ही हमारे वीडियो देखते रहिए और हमारे वीडियो में बने रहने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद।